नमस्कार साथियों, मैं हूं pksahu, मेरे यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूं। साथियों, आज का टॉपिक है हमारा सीधी भर्ती में आयु सीमा। सभी संवर्गों का U R, S T, S C, O B C, E X और पी एच सभी का आयु वर्ग न्यूनतम और अधिकतम कितनी हो सकती है, कितनी होती है वर्तमान नियम के आधार पर, ये सारे हम चर्चा करने वाले हैं। तो दोस्तों अंत तक बने रहिएगा। बहुत लोगों को थोड़ा सा उम्र में कितना हमको क्या फ़ायदा मिल रहा है इसमें थोड़ा सा कन्फ्यूज़न हो जाते हैं। तो मैं इस राजपत्र के आधार पे आपको सभी विभागों का, सभी संवर्गों का बताने का प्रयास करूंगा। तो आज का हमारा टॉपिक है आयु, जिसमें आप देखेंगे आयु के बारे में देखेंगे। यहाँ पे इस पद में विज्ञापन जो प्रकाशित होता है वो जनवरी के प्रथम दिन पर, देखो जब भी विज्ञापन प्रकाशित होगा तो जनवरी के प्रथम मतलब एक जनवरी से ही ये न्यूनतम और अधिकतम देखा जाता है। इसमें जो लिखा हुआ उसके हिसाब से बता रहा हूँ। जिसमें पद है तो विज्ञापन प्रकाशित होता है कि जनवरी के प्रथम दिन पर अभ्यर्थी ने अनुसूची तीन के कॉलम तीन में यथा निर्विदिष्ट आयु की कर ली हो तथा उक्त अनुसूची कॉलम चार में यथा विनिर्दिष्ट आयु ना की हो। मतलब इसमें देखेंगे कॉलम तीन में इक्कीस और पैंतीस दिया रहता है। मैं हो सकता है लास्ट टाइम दिखाने का प्रयास करूंगा, इसमें होगा तो दिया रहता है। तो उसी के बारे में हम जानेंगे। सबसे पहले यहाँ पे देखिए क के बाद ये देखिए यहाँ पे क नंबर है, उसके बाद हम ख नंबर में आते हैं। सबसे पहले देखिए यहाँ पे कोई भी विज्ञापन में आप देखेंगे, कोई भी विज्ञापन में हो अभी वर्तमान में, तो न्यूनतम न्यूनतम इक्कीस वर्ष, ठीक है, और अधिकतम मैं दिखाऊंगा आपको, अधिकतम पैंतीस वर्ष लिखा रहता है, ठीक है, इससे अधिक ना हो। उसके बाद कुछ कुछ संवर्गों को छूट दिया जाता है। तो अब यहाँ पे देखेंगे ये तो न्यूनतम हो गया, इससे कम तो नहीं होगा, अभी वर्तमान में नहीं है। अगर संशोधन संशोधित करते हैं तो बात अलग है, इससे कम। लेकिन इसमें हम देखते हैं, इसमें वर्तमान में हम सबसे पहले देखते हैं ख नंबर का, यदि अभ्यर्थी अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति या पिछड़े वर्ग को गैर क्रीमी लेयर का हो तो उच्चतर आयु सीमा में पाँच वर्ष तक शिथिलनीय हो गए। जैसे यहाँ पे एससी हो गया, एसटी हो गया और obc हो गया, इसका अधिकतम आयु सीमा है पैंतीस वर्ष। लेकिन इस उम्र का हो, इस कैटेगरी का है, इस आरक्षण का हो तो सब में पाँच पाँच प्लस ऐड कर दीजिए आप, तो पैंतीस प्लस कितना हो गया चालीस, पैंतीस प्लस चालीस वर्ष हो गया। मतलब ये किसके लिए हो गया, मुक्त के लिए हो गया। ध्यान रखिए किसके लिए, ये मुक्त के लिए। मुक्त में मतलब महिलाएं भी आती है और पुरुष भी आ जाती है, ठीक है। या कि सीधा सीधा कह सकते हैं ये पुरुषों के लिए ही है, मान के चलिए। क्यों? क्योंकि छत्तीसगढ़ सिविल सेवा महिलाओं की नियुक्ति के लिए विशेष उपबंध नियम उन्नीस सौ संतानवे के उपबंध के अनुसार महिला अभ्यर्थियों के लिए उच्चतर आयु सीमा में अधिकतम दस वर्ष तक की शिथिलनीय होगी। अब यहाँ पे देखिए, यदि हम महिला की बात करते हैं तो महिला इसमें आ जाएगा, तो सीधा सीधा क्या बचा, ये पुरुष बचा। मतलब S T S C O B C के जितने भी पुरुष वर्ग है उसको अधिकतम आयु कितना है, चालीस वर्ष है, न्यूनतम कितना है, इक्कीस वर्ष है, ठीक है। उसी प्रकार से आप देखेंगे पैंतीस वर्ष तक छूट है, पैंतीस में दस ऐड कर दीजिए अधिकतम में, तो पैंतीस में दस ऐड करेंगे तो पैंतालीस वर्ष सभी महिला वर्ग को, चाहे वो you are हो, एस सी हो, एस टी हो, ओ बी सी हो, सभी को पैंतालीस वर्ष की अधिकतम आयु तक की उसको छूट दी गई है, ठीक है। अब यहाँ पे हम देखते हैं निःशक्त व्यक्तियों को सामान्य प्रशासन विभाग के निर्देशों के अनुसार अधिकतम आयु सीमा में छूट दी जाएगी। मतलब इसका नियम बनते रहता है, है ना, उसके आधार पर दिया गया। लेकिन वर्तमान में जिस प्रकार से महिलाओं को अधिकतम आयु दस वर्ष दी जा रही है, उसी प्रकार से इसका भी दस वर्ष अधिक छूट दिया जा रहा है, ऐसा जानकारी मिला हुआ है। और मैंने सर्च मारने का भी प्रयास किया तो वहाँ भी अभी दस वर्ष का दिया जा रहा है। तो दिव्यांगों को भी पैंतालीस वर्ष पैंतालीस वर्ष तक की आयु में आयु सीमा में छूट दी जा रही है। तो सीधा सीधा हम देखें कि S T S C O B C में पुरुष वर्ग को चालीस वर्ष, महिला वर्ग को चाहे वो you are का हो, चाहे एस टी का हो, चाहे एस सी का हो, चाहे ओ बी सी का हो, पैंतालीस वर्ष, और निःशक्त दिव्यांग जितने भी दिव्यांग हैं उसको पैंतालीस वर्ष, या किसी किसी राज्य में इसको पचास वर्ष, केंद्र में पचास वर्ष तक की देने की प्रावधान दिख रहा है, ठीक है, वहाँ पे है। लेकिन वर्तमान में अभी राज्य में पैंतालीस वर्ष दिया गया है। अब उसी प्रकार से ये जो आयु है साथियों, अनारक्षित पुरुष वर्ग के लिए, पुरुष वर्ग का नहीं होता, मुक्त का मानते हैं। यहाँ पे मुक्त के लिए इक्कीस वर्ष और अधिकतम पैंतीस वर्ष, ठीक है, ये भी मुक्त के लिए है, इसमें खास करके पुरुषों के लिए, और यहाँ भी मुक्त वर्ग के लिए अनारक्षित के लिए, जिसमें पुरुषों के लिए इक्कीस वर्ष और पैंतीस वर्ष अधिकतम आयु सीमा दिया गया है। अब यहाँ पे आपको समझ में आ गया होगा। उसी प्रकार से हम नीचे चलते हैं थोड़ा सा और थोड़ा सा जानकारी लेते हैं। यहाँ पे ई एक्स वालों के लिए है, जैसे यहाँ पे देखेंगे ऐसे अभ्यर्थी जो स्थायी या अस्थायी शासकीय सेवक हो अड़तीस वर्ष से अधिकतम आयु का नहीं होना चाहिए। मतलब यहाँ पे आप देखेंगे उसको अड़तीस वर्ष अधिकतम दिया गया है, अर्थात तीन वर्ष की अधिकतम छूट और दी जाती है जो सेवा में है, जो शासकीय सेवक हो जैसे ई एक्स, उसको अधिकतम तो पाँच वर्ष की छूट और दी जाएगी। तो पाँच, ये तो शासकीय सेवक होने के कारण इसको पैंतीस में तीन और दे दिया तो अड़तीस हो गया, अड़तीस पाँच कितना हो जाएगा, तिरालीस वर्ष हो जाएगा। जितने भी ई एक्स वाले हैं उसको अधिकतम तिरालीस वर्ष और अधिक हो गया तो और नियम अनुसार उसको और बढ़ाया जा सकता है। लेकिन ध्यान रखिएगा अभी तिरालीस वर्ष है, लेकिन अधिकतम से अधिकतम आप देखेंगे है ना, तो ध्यान रखिएगा, बता देता हूँ मैं आपको। उपरोक्त संवर्गों को किसी एक या एक से अधिक आधार पर छूट प्राप्त करने के उपरांत शासकीय सेवा में प्रवेश के लिए अधिकतम आयु पैंतालीस वर्ष से अधिक नहीं होगी। मतलब छत्तीसगढ़ में देखा जाए साथियों तो किसी भी वर्ग को हो, संवर्ग को हो, चाहे कितनी बार भी छूट दिया क्यों ना, एक से अधिक बार भी छूट क्यों नहीं दिया गया हो, उसकी उम्र पैंतालीस वर्ष से अधिक नहीं हो सकता। लेकिन उपरोक्त के अतिरिक्त आयु सीमा के संबंध में शासन के सामान्य प्रशासन विभाग द्वारा समय समय पर जारी निर्देश भी लागू होंगे, चाहे तो इसमें परिवर्तन वो कर सकता है, लेकिन वर्तमान में पैंतालीस वर्ष से अधिक किसी का भी आयु वालों को नहीं ले सकते। I hope आपको समझ में आ गया होगा कि किस वर्ग में, किस संवर्ग में कितने आयु का होगा। चलिए एक बार इसी पे डिस्कस कर देता हूँ। जैसे चलो आपको बताने का प्रयास करता हूँ। इसमें अनुरक्षित का आप देखेंगे, जिसे मुक्त हम बोलते हैं, मुक्त, अनुरक्षित मतलब मुक्त है ना, इसी में इक्कीस और पैंतीस वर्ष। और obc का भी हम देखेंगे तो इक्कीस पैंतीस प्लस कितना हो जाएगा पाँच बराबर चालीस वर्ष। और sc का आप देखेंगे तो इक्कीस पैंतीस प्लस पाँच बराबर चालीस वर्ष। उसी प्रकार से st का देखेंगे तो इक्कीस पैंतीस प्लस पैंतालीस पाँच चालीस वर्ष, ये किसका हो गया, मुक्त का हो गया, चाहे इसका हो चाहे obc st sc का हो। उसी प्रकार से आप देखेंगे महिलाओं के लिए मुक्त में दोनों आ जाते हैं, लेकिन महिलाओं के लिए विशेष रूप से देखेंगे चाहे वो मुक्त में जाए चाहे महिला आरक्षण में जाए, इक्कीस उसके बाद पैंतीस प्लस दस मतलब पैंतालीस हो गया, ठीक है। चाहे वो किसके लिए हो, you are हो, sc हो, st हो, चाहे वो obc हो, सबके लिए कितना होगा अधिकतम पैंतालीस वर्ष। उसी प्रकार से ई एक्स देखें तो इसका है अभी वर्तमान में तिरालीस, लेकिन समय समय पर नियमानुसार बदलता रहता है। तो जिस कि, जिस किसी संवर्ग को हो उसकी उम्र पैंतालीस वर्ष से अधिक नहीं हो सकता, क्योंकि इस जो सेवा में है शासकीय सेवा में तीन साल का और छूट दिया जाता है, पैंतीस प्लस तीन तीन अड़तीस हो गया, पाँच वर्ष पाँच साल का और छूट दिया जाता है S T S C O B C के लिए, तो उसके लिए कितना हो गया, तिरालीस वर्ष हो गया। और अनारक्षित है तो यहाँ पे देख सकते हैं अड़तीस वर्ष होगा, अनारक्षित हो गया तो। अब पी एच का भी मैंने बता दिया है ना, आपका ई एक्स भी बता दिया। अब यहाँ पे पी एच का भी मैं बताने का प्रयास करूँगा, तो पी एच का भी हमें मैंने बता दिया था कि पी एच का साथियों इक्कीस वर्ष तो है, लेकिन साथ ही साथ पैंतीस प्लस दस वर्ष का भी इसको छूट दिया जा रहा है। तो अधिकतम आयु सीमा कितनी होगी दिव्यांगों के लिए, पैंतालीस वर्ष ही होगी। ठीक है, तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। यदि अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर अवश्य करें। धन्यवाद।